मेरा नाम Dr. Mohit Saxena है और मैं कैंसर स्पेशलिस्ट हूँ और मैं Manipal Hospitals पालम विहार गुरुग्राम में कार्यरत हूँ। आज हम बात करेंगे chemotherapy के बारे में कि chemotherapy क्या है, ये कैसे एडमिनिस्टर की जाती है, ये कैसे इवॉल्व हुई और किन पेशेंट को chemotherapy की ज़रूरत होती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डेफिनेशन। chemotherapy एक प्रकार का cancer treatment है जिसमें तेज़ी से विभाजित होने वाली कोशिकाओं को मारा जाता है, जो कि मुख्य तौर पर कैंसर कोशिकाएं होती हैं, लेकिन कुछ अन्य कोशिकाओं को भी क्षति पहुंचती है जिसकी वजह से chemotherapy के साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं, जैसे कि हेयर लॉस है, हीमोग्लोबिन डब्ल्यूसी प्लेटलेट का कम होना है। अब हम बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन। तो इसके कई सारे रूट्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है। पहला है इंट्रावीनस। बहुत ज़्यादातर chemotherapy इंट्रावीनस रूट से एडमिनिस्टर की जाती है, जैसे कि एक सिंपल सलाइन ये बॉटल में डिज़ोल्व करके उसको इंट्रावीनस इन्फ्यूज़ किया जाता है। इसके अलावा chemotherapy के एडमिनिस्टर करने के अदर रूट्स भी हैं, जैसे कि oral route, intraperitoneal, intrathecal, intramuscular. तो chemotherapy कई तरीके से एडमिनिस्टर की जा सकती है। अब हम बात करते हैं chemotherapy की हिस्ट्री की। तो सन 1946 में पहली chemotherapy नाइट्रोजन मस्टर्ड की खोज हुई। उसके कुछ वर्षों बाद मीथोट्रेक्सेट नाम की दवाई की खोज हुई और उसके बाद एंटी कैंसर एंटीबायोटिक जैसे कि ब्लियोमाइसिन इत्यादि दवाइयों की खोज हुई। इसके बाद बहुत सारी chemotherapy मार्केट में आती चली गई, जैसे कि टोपोआइसोमरेज इनहिबिटर है, नाइन्टीज़ में टैक्सिन है और भी बहुत वैरायटी की chemotherapy ड्रग्स मार्केट में आती चली गई। इसमें अभी एडवांसमेंट में दो नई चीज़ें हुई हैं। एक तो है लाइपोसोमल टेक्निक, जिसमें जैसे कि लाइपोसोमल डॉक्सोरुबिसिन, जो कि डॉक्सोरुबिसिन की तुलना में कार्डियक पॉइंट ऑफ व्यू से कहीं ज़्यादा सेफ है और ये हीमोग्लोबिन डब्ल्यूसी प्लेटलेट पर असर कम डालती है। दूसरा है नैनो पार्टिकल टेक्नोलॉजी, जिसमें दवाई बनी है नैब पैक्लिटैक्सेल। तो ये थेरेपी इस नैब पैक्लिटैक्सेल कन्वेंशनल पैक्लिटैक्सेल की तुलना में हाइपर सेंसिटिव रिएक्शन की रिस्क नहीं होती है। ये इसके अलावा chemotherapy की सपोर्टिव दवाइयों में बहुत एडवांसमेंट हुआ है, एंटीमेटिक ड्रग्स बेटर आ गई हैं, हम ग्रोथ फैक्टर्स का प्रयोग करते हैं जिससे कि न्यूट्रोपेनिया से पहले ही पेशेंट की रक्षा हो जाती है। तो इसके अलावा आजकल chemotherapy के अलावा immunotherapy, targeted therapy, hormone therapy वगैरह का भी डेवलपमेंट हुआ है कैंसर के ट्रीटमेंट में। अब हम बात करते हैं कि chemotherapy का इंडिकेशन क्या है, chemotherapy किन पेशेंट को दी जानी चाहिए। तो कई बार chemotherapy क्योरेटिव इंटेंट से दी जाती है, जो कि अकेले chemotherapy से कैंसर खत्म होता है, जैसे कि कोरियोकार्सिनोमा है, जर्म सेल ट्यूमर है, कई ल्यूकीमियाज, लिम्फोमास है, इनमें chemotherapy क्योरेटिव होती है। इसके दूसरा है नियो एडजुवेंट अप्रोच, मतलब chemotherapy सर्जरी से पहले दी जाती है, जैसे कि ओवेरियन कैंसर है, यूरिनरी ब्लैडर कैंसर है, इनमें chemotherapy सर्जरी से पहले दी जाती है। कई बार एडजुवेंट अप्रोच होती है, मतलब chemotherapy को सर्जरी के बाद काम में लिया जाता है, जैसे कि कोलोन कैंसर है, ब्रेस्ट कैंसर है। और कई बार chemotherapy पैलेटिव इंटेंट से काम आती है, मतलब स्टेज फोर पेशेंट में बहुत वैरायटी के स्टेज फोर कैंसर पेशेंट होते हैं, lung cancer, breast cancer etcetera. तो उनमें chemotherapy जो है वो पेशेंट की तकलीफ़ को कम करती है और क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करती है और लाइफ को प्रोलॉन्ग भी करती है। तो मैं अंत में आपसे यही कहना चाहूँगा कि chemotherapy से मत घबराना, समय रहते इलाज पाना, कैंसर को दूर भगाना और जीवन को स्वस्थ बनाना। धन्यवाद।